महाभारत की कहानी में आता है कि पाँच गाँवों पर सहमति बन गई होती तो महायुद्ध नहीं होता। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच भी पाँच सीटों की वजह से ही बात नहीं बनी। हरियाणा में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच सीटों को लेकर समझौता नहीं हो पाया और आपने अकेले विधानसभा चुनाव लड़ने का फैसला किया है। आम आदमी पार्टी ने सोमवार को 20 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है, जिसके बाद ये साफ़ हो गया है कि आप और कांग्रेस के बीच गठबंधन नहीं होगा। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. इससे पहले आप हरियाणा के अध्यक्ष सुशील गुप्ता ने कहा था कि अगर सीटों के बंटवारे पर बात नहीं बनी तो पार्टी सभी नब्बे सीटों पर उम्मीदवार उतारेगी। अब सवाल यह है कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच क्यों समझौता नहीं हो पाया? आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच गठबंधन को लेकर समझौता न होने की सबसे बड़ी वजह सीट शेयरिंग है। जानकारी के मुताबिक आप हरियाणा चुनाव के लिए 10 सीटों की मांग कर रही थी, जो पंजाब और दिल्ली से सटे जिलों में थी। आम आदमी पार्टी जिन सीटों की डिमांड कर रही थी, कांग्रेस वो सीटें देने को तैयार नहीं थी। कांग्रेस ने तीन से पाँच सीटों का ऑफ़र दिया था, जिन पर बीजेपी मज़बूत स्थिति में है। इसको लेकर दोनों दलों के बीच कई राउंड की बैठक हुई, लेकिन सीट शेयरिंग को लेकर बात नहीं बनी। आम आदमी पार्टी ने हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए 20 उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की है। आपने जिन 20 सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं, उनमें 11 सीटों पर कांग्रेस पहले ही उम्मीदवार घोषित कर चुकी है। ये सीटें उचाना कलन, महम, बादशाहपुर, नारायणगढ़, समालखा, डबवाली, रोहतक, बहादुरगढ़, बादली, बेरी और महेंद्रगढ़ है। आपने जिन 20 सीटों के लिए उम्मीदवार घोषित किए हैं, पार्टी उनमें से 12 सीटों पर पहली बार चुनाव लड़ रही है। बताते चलिए, हरियाणा विधानसभा की सभी 90 सीटों पर एक ही चरण में मतदान होगा और 5 अक्टूबर को वोट डाले जाएँगे। सभी सीटों के नतीजे 8 अक्टूबर को घोषित किए जाएँगे। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।